Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। गवर्नमेंट ऑफ pakistan ने भारत के ऊपर एक एलिगेशन लगाया जहां पे उनका कहना है कि Indian agents pakistan में उनके लोगों को मार रहा है। अब ये पूरा मामला क्या है इसको मैं समझाता हूं। तो पिछले साल यानी 2023 के सितंबर और अक्टूबर के महीने में दो लोगों को गोलियां मारी गई और ये जो असैसिनेशन था वो ऑलमोस्ट पॉइंट ब्लैंक रेंज से उनको गोली मारी गई थी। अब जो दो मर्डर किए गए थे या असैसिनेशन किए गए थे वो दोनों टेररिस्ट थे। अब उस असैसिनेशन को लेके जो pakistan का कहना है वो ये है कि उनके असैसिनेशन के पीछे गवर्नमेंट ऑफ India का डायरेक्टली इन्वॉल्वमेंट है। अब मैं आप लोगों को सितंबर और अक्टूबर के महीने में जो दो असैसिनेशंस किए गए थे उसके बारे में मीडिया रिपोर्ट दिखाना चाहता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं, ये सितंबर के महीने में एक असैसिनेशन किया गया था जहाँ पे रियाज अहमद नाम का एक आदमी था जो कि एक टेररिस्ट था Lashkar-e-Toiba का। कहने की जरूरत नहीं कि Lashkar-e-Toiba एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। और दो मर्डर में से एक मर्डर ये था और इनका जो मर्डर था वो pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर में किया जाता है। और दूसरा जो असैसिनेशन था वो शाहिद लतीफ़ का किया जाता है और शाहिद लतीफ़ एक Jaish e Mohammad का मेंबर था, यानी कि वो भी एक टेररिस्ट था। और शाहिद लतीफ़ पे 2016 में Indian एयरफोर्स के pathankot बेस पे जो अटैक किया गया था उसके पीछे का जो मास्टरमाइंड था वो शाहिद लतीफ़ ही था। और ये दोनों जो मोहम्मद रियाज और शाहिद लतीफ़ जो दोनों थे वो एक प्रूवन टेररिस्ट थे। अब इसी असैसिनेशन के बारे में जो गवर्नमेंट ऑफ pakistan है या टू बी वेरी स्पेसिफिक उनके फॉरेन सेक्रेटरी हैं, वो 25 तारीख को press conference करते हैं और गवर्नमेंट ऑफ India के ऊपर वो डायरेक्टली एलिगेशन लगाते हैं और साथ में ये भी कहते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ pakistan के पास क्रेडिबल एविडेंसेस है जहां पे जो Indian agents थे उनका डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट के जो भी डॉक्यूमेंट्स है या पैसे का जो ट्रांजैक्शन है सारे प्रूफ उनके पास अवेलेबल है। अब क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ India के ऊपर डायरेक्टली एलिगेशन लगाया गया इसलिए गवर्नमेंट ऑफ India को भी कुछ ना कुछ इन रिप्लाई रिस्पॉन्स में कहना था। तो गवर्नमेंट ऑफ India के एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री की तरफ से स्टेटमेंट आता है जहां पे साफ-साफ कहा जाता है कि जो कहा गया है pakistan के एक्सटर्नल अफेयर्स के द्वारा वो साफ-साफ एक फॉल्स और मलिशियस anti-India propaganda है। अब शायद ही आप लोगों ने कभी ये सुना होगा ना कि कोई एक देश press conference करता है और वो पब्लिकली ये कहता है कि जो दो टेररिस्ट मारे गए थे उसके पीछे India का या उसके पीछे किसी और देश का हाथ है। अब एक सरकार अगर किसी टेररिस्ट को बचाता है तो आप समझ सकते हैं कि उस देश का जो फ्यूचर है वो किस तरफ जा रहा है। pakistan ना कि सिर्फ इकोनॉमिकली वो बैंकरप्ट देश है बल्कि पॉलिटिकली भी वो एक बैंकरप्ट देश है और टेररिज्म ही वो चीज है, फंडामेंटलिज्म, रिलीजियस एक्सट्रीमिज्म, pakistan इस इन सब चीजों को इतना ज्यादा बढ़ा दिया है कि pakistan को इन सब चीजों पे कंट्रोल कर पाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है और जिसके कारण pakistan तकरीबन हर दिन बैंकरप्ट होता जा रहा है और पॉसिबली सभी तरीकों से। मोहम्मद काजी अपने press conference में कहते हैं कि India जिस तरीके से extra-territorial और extra-judicial killing कर रहा है इसके बारे में उनके पास प्रॉपर प्रूफ है, लेकिन pakistan ये नहीं कह रहा है कि किस तरीके से pakistan में ही Jaish e Mohammad या Lashkar-e-Toiba या और भी इनके जो ऑफशोर ब्रांचेस होते हैं या इनके द्वारा जो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली फंडेड ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं, वो किस तरीके से pakistan को अपना सेफ हेवन मानते हैं। इसी के रिस्पॉन्स में हमारे मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के स्पोक्स पर्सन रणधीर जायसवाल सर कहते हैं कि pakistan एग्जैक्टली वही देख रहा है, वही कंज्यूम कर रहा है जो वो India से सेपरेट होने के बाद उसने किया है, यानी कि टेररिज्म को फैलाना। और ये सिर्फ बात एज एन Indian नहीं है, बल्कि अगर आप सिंपली अगर आप सर्च करो गूगल पे जाके तो शायद ही कोई ऐसा देश होगा ना जो टेररिस्ट को इस तरीके से रखता है जिस तरीके से pakistan रखता है। 2016 में जो Indian एयरफोर्स के बेस पे pathankot में जो अटैक हुआ था, ये जो एनकाउंटर था बिटवीन टेररिस्ट और हमारे फोर्सेस, ये तकरीबन 3 दिन से भी ज़्यादा चला था और इसमें 7 हमारे जवान शहीद हुए थे। और उसके पीछे जो मास्टरमाइंड था वो शाहिद लतीफ़ था और वो pakistan में मिला। तो आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से उनके जो pakistan के जो फॉरेन अफेयर्स मिनिस्ट्री हैं, उनके स्पोक्स पर्सन हैं, वो किस तरीके से एक टेररिस्ट और उसके जो ऑर्गेनाइजेशन है उसको डिफेंड करते हैं। और उसके बाद जो दूसरा जो टेररिस्ट था रियाज अहमद, वो जनवरी 1 2023 को जम्मू एंड कश्मीर के धांगरी में टेररिस्ट अटैक होता है, उसमें उसका डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट था। अगर आप ऐसे एग्जाम्पल्स अगर आप ढूंढना शुरू करेंगे तो आपको मल्टीपल ऐसे एग्जाम्पल्स मिल जाएंगे जहां पे डायरेक्टली जो इन्वॉल्वमेंट है वो गवर्नमेंट ऑफ pakistan का है भारत में टेररिज्म फैलाने का। लेकिन उन सब चीज़ों को कंट्रोल करने के बजाय गवर्नमेंट ऑफ pakistan हर वक्त कोई ना कोई एक एग्जिट रास्ता ढूंढते हैं जहां से वो जो कमियां हैं वो दूसरे देश के ऊपर जाके उनके माथे पे जाके फोड़ आए। और इन अभी अगर आप गवर्नमेंट ऑफ India के पर्सपेक्टिव से या तो अगर आप India के पर्सपेक्टिव से अगर आप देखते हैं तो ये बताता है कि India को जब India का जो कैपेबिलिटी है वो कितना ज़्यादा है कि जो India के जो दुश्मन है उसको pakistan में हो चाहे कहीं और पे भी हो, तो उसको ख़त्म करने का जो मादा है, जो कैपेबिलिटी है, वो गवर्नमेंट ऑफ India के पास है। तो इन अ वे हमारे पर्सपेक्टिव से ये पॉजिटिव न्यूज़ ही है, लेकिन जिस तरीके से pakistan इसे डिफेंड कर रहा है वो दोबारा से अपने आप को एक्सपोज कर रहा है कि pakistan एक सच में टेररिस्ट का सेफ हेवन है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.